अस्सलाम वालेकुम dear students, I am Madiha Yasin, your maths instructor for class ninth. आज के लेक्चर में हम 17.1.1 ड्राइंग एंगल बाइसेक्टर्स, ऑल्टीट्यूड्स एक्सेट्रा का केस बी डिस्कस करेंगे, जिसमें हम गिवन ट्रायंगल के ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करेंगे और उनके पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को वेरीफाई करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने केस के सोल्यूशन की तरफ।
आज के लेक्चर में हम 17.1.1 ड्राइंग एंगल बाइसेक्टर्स, ऑल्टीट्यूड्स एटसेट्रा का केस बी डिस्कस करेंगे, that is draw altitudes of a given triangle and verify their concurrency. तो स्टूडेंट्स, इस केस में हमें ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करने हैं एक गिवन ट्रायंगल के और उनकी पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को वेरीफाई करना है। तो इसके लिए हम पहले ऑल्टीट्यूड्स की डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे और उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, then हम एग्जाम्पल की तरफ मूव करेंगे। A perpendicular line segment from a vertex of a triangle to the side opposite to the vertex is called an altitude of the triangle. तो स्टूडेंट्स, ट्रायंगल के किसी भी वर्टेक्स से उसकी ऑपोजिट साइड पे अगर परपेंडिकुलर लाइन सेगमेंट ड्रॉप किया जाए तो उसको हम ऑल्टीट्यूड ऑफ द ट्रायंगल कहते हैं। जैसा कि आप इस ट्रायंगल ए बी सी में देख सकते हैं कि एंगल बी के ऑपोजिट साइड पे, कि वर्टेक्स बी के opposite side that is line segment C A, उस पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है जो वर्टेक्स बी का ऑल्टीट्यूड होगा। इसी तरह से वर्टेक्स सी के ऑपोजिट साइड पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया गया है और वर्टेक्स ए के भी ऑपोजिट साइड पे एक परपेंडिकुलर लाइन सेगमेंट ड्रॉ की गई है जो इनके ऑल्टीट्यूड्स को शो कर रही है। तो अब हम मूव करते हैं एग्जाम्पल की तरफ, जिसका पार्ट वन है construct a triangle ABC in which measure line segment BC is equals to 5.9 centimeter, measure angle B is equals to 56 degree and measure angle C is equals to 44 degree. तो स्टूडेंट्स, हमें एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है जिसमें हमें एक साइड की लेंथ गिवन है और दो एंगल्स गिवन है। इसका पार्ट टू है draw the altitudes of the triangle and verify that they are concurrent. तो पार्ट टू में हमें इसी ट्रायंगल के ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करने हैं और वेरीफाई करना है कि वो कंकरेंट है। तो अब हम मूव करते हैं अपनी कंस्ट्रक्शन की तरफ, जिसके लिए सबसे पहले हम गिवन मेंशन करेंगे। The side measure line segment B C is equals to 5.9 centimetre and measure angle B is equals to 56 degree and measure angle C is equals to 44 degree. और हमें रिक्वायर्ड है to construct the triangle A B C, to draw its altitudes and verify their concurrency. तो स्टूडेंट्स, अब हम मूव करते हैं डायग्राम की कंस्ट्रक्शन की तरफ, जिसके लिए हम सबसे पहले गिवन डाटा से एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो स्टूडेंट्स, हमें एक साइड और दो एंगल्स गिवन हैं। तो जो साइड गिवन है that is measure line segment B C, उसको हम ट्रायंगल की बेस लाइन कंसीडर करेंगे। स्केल लेंगे और 5.9 सेंटीमीटर की एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ कर देंगे। अब इस लाइन सेगमेंट के दोनों एंड पॉइंट्स पे नेम मेंशन कर देंगे बी एंड सी।
और इसकी लेंथ मेंशन कर देंगे that is 5.9 centimetre. Students, exercise 13.1 में हमने कंपास के थ्रू डिफरेंट एंगल्स कंस्ट्रक्ट करना सीखे हैं, जैसे कि 60 degree, 120 degree, 90 degree, 75 degree and 105 degree. लेकिन यहाँ पे जो दो एंगल्स हमें गिवन हैं उनको हम कंपास के थ्रू ड्रॉ नहीं कर सकते हैं, तो उसके लिए हम प्रोट्रैक्टर यूज़ करेंगे और एंगल्स को ड्रॉ करेंगे। प्रोट्रैक्टर भी हमारे पास ज्योमेट्री का ही एक टूल होता है जिसके थ्रू हम डिफरेंट एंगल्स को ड्रॉ करते हैं। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम वर्टेक्स बी पे 56 डिग्री का एंगल ड्रॉ करेंगे। उसके लिए हम प्रोट्रैक्टर लेंगे और रखेंगे पॉइंट बी पे, और जहाँ पे 56 डिग्री एंगल बन रहा है उधर एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। अब स्केल लेंगे और पॉइंट बी को और पॉइंट बी से एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे जो इस पॉइंट में से पास करेगी जिसको हमने 56 डिग्री एंगल के लिए मार्क किया था। अब हमें वर्टेक्स सी पे 44 डिग्री एंगल ड्रॉ करना है, तो उसके लिए अगेन हम प्रोट्रैक्टर लेंगे और रखेंगे पॉइंट सी पे, और जहाँ पे 44 डिग्री एंगल बन रहा है वहाँ के लिए एक पॉइंट मार्क कर लेंगे। अब हम स्केल लेंगे और पॉइंट सी से एक लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे जो इस पॉइंट में से पास करेगी, जो बेसिकली 44 डिग्री एंगल को शो कर रही है। तो स्टूडेंट्स, ये दोनों लाइन सेगमेंट्स जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं उसको हम मेंशन कर देंगे point A, so that A B C is the required triangle, और इसके वर्टेक्स बी का एंगल है 56 डिग्री जिसको हम मेंशन कर देंगे, और वर्टेक्स सी का एंगल है 44 डिग्रीज। तो हमने अपने गिवन डाटा से, जिसमें हमारे पास एक साइड की लेंथ गिवन थी और दो एंगल्स गिवन थे, एक triangle A B C construct कर लिया है। नेक्स्ट हमें इस ट्राइंगल के ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करने हैं और वेरीफाई करना है कि वो कंकरेंट है। तो उसके लिए सबसे पहले हम वर्टेक्स ए पे ऑल्टीट्यूड ड्रॉ करेंगे। स्टूडेंट्स, हम देख सकते हैं कि वर्टेक्स ए की जो ऑपोजिट साइड है वो लाइन सेगमेंट बी सी है। तो हम कंपास लेंगे और रखेंगे पॉइंट ए पे और लाइन सेगमेंट बी सी से थोड़ा सा ज़्यादा ओपन कर लेंगे। कंपास को ओपन करने के बाद हम एक आर्क ड्रॉ कर देंगे जो लाइन सेगमेंट बी सी को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट करेगी। आप कंपास को रखेंगे इस आर्क के फर्स्ट एंड पॉइंट पे और एक आर्क ड्रॉ कर देंगे। आप कंपास को रखेंगे इस आर्क के सेकेंड एंड पॉइंट पे और एक और आर्क ड्रॉ कर देंगे जो हमारी प्रीवियस आर्क को इंटरसेक्ट करेगी। आप स्केल लेंगे और पॉइंट ए से एक रे ड्रॉ करेंगे जो इन आर्क्स के इंटरसेक्शन पॉइंट में से पास करेगी। स्टूडेंट्स, ये रे जिस पॉइंट पे लाइन सेगमेंट बी सी को कट कर रही है उसको मेंशन कर देंगे पॉइंट पी।
और हम देख सकते हैं कि line segment A P is perpendicular to line segment B C और पॉइंट पी पे जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री एंगल है। अब सेम प्रोसीजर को रिपीट करते हुए हमें वर्टेक्स बी और सी पे भी ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करने हैं। तो उसके लिए हम कंपास लेंगे और रखेंगे वर्टेक्स बी पे और वर्टेक्स बी की ऑपोजिट साइड हमारे पास लाइन सेगमेंट ए सी से थोड़ा सा ज़्यादा ओपन कर लेंगे और एक आर्क ड्रॉ कर देंगे जो इस लाइन सेगमेंट को दो पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही है। अब कंपास को रखेंगे इस आर्क के फर्स्ट एंड पॉइंट पे और अपर साइड पे एक और आर्क ड्रॉ कर देंगे। आप कंपास को रखेंगे इस आर्क के सेकेंड एंड पॉइंट पे और अपर साइड पे एक और आर्क ड्रॉ कर देंगे जो प्रीवियस आर्क को इंटरसेक्ट करेगी। अब स्केल लेंगे और पॉइंट बी से एक रे ड्रॉ करेंगे जो इन आर्क्स के इंटरसेक्शन पॉइंट में से पास करेगी। अब ये रे जिस पॉइंट पे लाइन सेगमेंट ए सी को कट कर रही है उसको मेंशन कर देंगे point Q, so that line segment B Q is perpendicular to line segment C A और पॉइंट क्यू पे जो एंगल बन रहा है वो 90 डिग्री का एंगल होगा। स्टूडेंट्स, हम देख सकते हैं कि ये दोनों ऑल्टीट्यूड्स एक पॉइंट पे मीट कर रहे हैं जिसको हम मेंशन कर देंगे पॉइंट ओ, जो हमारे पास ट्राइंगल ए बी सी के अंदर ही मौजूद है। अब हमें थर्ड ऑल्टीट्यूड ड्रॉ करना है एट वर्टेक्स सी, तो उसके लिए अगेन कंपास लेंगे और रखेंगे पॉइंट सी पे और पॉइंट सी की ऑपोजिट साइड जो कि लाइन सेगमेंट ए बी है उससे थोड़ा सा ज़्यादा ओपन कर लेंगे और एक आर्क ड्रॉ कर देंगे जो लाइन सेगमेंट ए बी को दो पॉइंट्स पे कट करेगी। अब कंपास को रखेंगे इस आर्क के फर्स्ट एंड पॉइंट पे और अपर साइड पे यानी कि आउटसाइड द ट्रायंगल एक आर्क ड्रॉ कर देंगे। अब कंपास को रखेंगे इस आर्क के सेकेंड एंड पॉइंट पे और अगेन एक और आर्क ड्रॉ करेंगे जो प्रीवियस आर्क को इंटरसेक्ट करेगी। अब स्केल लेंगे और वर्टेक्स सी से एक रे ड्रॉ करेंगे जो पास करेगी इन आर्क्स के इंटरसेक्शन पॉइंट में से। स्टूडेंट्स, ये रे जिस पॉइंट पे लाइन सेगमेंट ए बी को कट कर रही है उसको मेंशन कर देंगे R, so that line segment C R is perpendicular to line segment A B. और इस तरह से पॉइंट are पे जो एंगल बनेगा वो भी हमारे पास 90 डिग्री एंगल होगा। स्टूडेंट्स, हम देख सकते हैं कि हमारा थर्ड ऑल्टीट्यूड भी first two altitudes first two altitudes के पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन में से ही पास कर रहा है जिसको हमने मेंशन किया था ओ। तो क्योंकि ये तीनों ऑल्टीट्यूड्स एक ही पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन में से पास कर रहे हैं या इन तीनों ऑल्टीट्यूड्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन सेम है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये तीनों ऑल्टीट्यूड्स कंकरेंट हैं and they are concurrent at point O.
Students, I hope आपको ऑल्टीट्यूड्स ड्रॉ करने का प्रोसीजर समझ में आ गया है। अब हम इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन को मेंशन कर देंगे। So first step is take measure line segment BC is equals to 5.9 centimeter. Using protractor, draw measure angle CBA is equals to 56 degree and measure angle BCA is equals to 44 degree to complete the triangle ABC. Next हमने altitudes draw किए थे। From the vertex A, draw line segment AB perpendicular to line segment BC. From the vertex B, draw line segment BQ perpendicular to line segment CA. These two altitudes meet in the point O inside the triangle ABC. Now from the third vertex C, draw line segment CR perpendicular to line segment AB. We observe that this third altitude also passes through the point of intersection O of the first two altitudes. Hence, the three altitudes of the triangle ABC are concurrent at O. तो इन स्टेप्स को फॉलो करते हुए हमने वेरीफाई कर दिया कि हमारी गिवन ट्रायंगल ABC के तीनों ऑल्टीट्यूड्स एक ही पॉइंट O पर कंकरेंट हैं। और स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि the point of concurrency of the three altitudes of a triangle is called orthocentre. तो इसका मतलब है कि ये जो पॉइंट O हमारे पास आया है, जो गिवन ट्रायंगल के ऑल्टीट्यूड्स का पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है, इसको हम ऑर्थोसेंटर कहेंगे। तो स्टूडेंट्स, I hope आपको ये तमाम स्टेप्स क्लियर हैं जिनके थ्रू हमने एक साइड और दो एंगल्स से एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट की और हमने यहाँ पे एंगल्स ड्रॉ करने का डिफरेंट तरीका यूज़ किया, that is using protractor. और उसके बाद हमने ट्रायंगल के ऑल्टीट्यूड्स को कंस्ट्रक्ट किया और वेरीफाई किया कि वो तीनों ऑल्टीट्यूड्स एक ही पॉइंट पे कंकरेंट हैं और उस पॉइंट को हम ऑर्थोसेंटर कहते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम केस सी डिस्कस करेंगे जिसमें हम परपेंडिकुलर बाइसेक्टर्स ड्रॉ करना सीखेंगे और वेरीफाई करेंगे कि वो एक पॉइंट पे कंकरेंट हैं। That's it.
तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने 17.1.1 का केस बी सॉल्व कर लिया है, जिसमें हमने एक गिवन ट्रायंगल से ऑल्टीट्यूड्स को कंस्ट्रक्ट किया एंड then उनके पॉइंट ऑफ कंकरेंसी को वेरीफाई किया। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसी केस के पार्ट सी से स्टार्ट करेंगे। I hope आपको ये केस क्लियर है। See you in the next lecture. अल्लाह हाफिज़।